नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित NauKri ZONE में आपका एक बार मैं फिर से हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज मैं लाया हूं आपका 10 दिसंबर इंडियन रिजर्व बटालियन में पूछे गए गणित के प्रश्नों के आंसर विथ एक्सप्लेनेशन। तो मैं वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल बटन को दबाएं नोटिफिकेशन पाने के लिए, और, और यह वीडियो यदि आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक बटन ज़रूर दबाएं। जल्द ही Jharkhand के पुरस्कार संबंधी और Jharkhand के खान खनिज संबंधी वीडियो पोस्ट किए जाएंगे, उस पर अभी काम चल रहा है, आप लोग इंतज़ार कीजिए। और आज शाम तक मैं हिंदी और इंग्लिश के जो भी आपके क्वेश्चंस आए हैं वो मैं अपलोड कर दूंगा NauKri ZONE में। तो धैर्य बनाए रखें, घबराएं नहीं, अपनी तैयारी जारी रखें। तो देखिए, आपका जो पहला क्वेश्चन है वह आपका है, एक साल के आपका साढ़े सात हज़ार रुपया अंकित मूल्य पर एन परसेंट और एन परसेंट की लगातार छूट दी गई, परिणाम स्वरूप साल को अड़तालीस सौ में बेच दिया जाता है, तो एन का वैल्यू निकालना है। आपके यहाँ चार ऑप्शंस दिए गए हैं। तो दोस्तों इसमें देखिए, यहाँ पर मैंने क्या किया कि सेवन फाइव डबल जीरो को मल्टीप्लाई कर दिया, आपका एन परसेंट बोला है तो एन परसेंट लिख दिया मैंने यहाँ पे, बाई हंड्रेड कर दिया, फिर इंटू एन परसेंट क्योंकि दो बार दिया गया है इसलिए दो बार लिया मैंने यहाँ पे। उसके बाद बेच दिया आपका अड़तालीस सौ में, तो इक्वल टू मैंने अड़तालीस सौ कर दिया। अब देखिए उसके बाद मैंने इसको कट कर दिया, कट करने के बाद मुझे वैल्यू आया एन स्क्वायर बराबर four into hundred into sixteen. अब सबको मल्टीप्लाई कर दिए तो एन स्क्वायर के वैल्यू है आपका सिक्स फोर डबल जीरो। तो इसका आपका यदि हम लोग रूट निकालेंगे तो इसका आपका जो वैल्यू आएगा वह एन बराबर अस्सी आएगा। एन बराबर एट्टी आ गया, तो यानी आपका यहाँ पर जो एन का वैल्यू है वह है आपका एट्टी, यानी आपका जो डिस्काउंट दिया गया है तो हंड्रेड माइनस अस्सी, तो जो डिस्काउंट दिया गया है वह आपका है ट्वेंटी, तो इसका आंसर होगा आपका ट्वेंटी परसेंट, जो आपका ऑप्शन है सी। इसके बाद है आपका देखिए कि पूछा है कि वह न्यूनतम संख्या क्या है जो सिक्स वन डबल थ्री से घटकर एक पूर्ण वर्ग यानी परफेक्ट स्क्वायर देता है। आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो मैंने क्या किया है कि यहाँ पर वर्गमूल ले लिया है, यहाँ पर इसको दो जोड़ा और यहाँ पर जोड़ा में लगा दिया और फिर इसको कैलकुलेट किया सेवन इंटू सेवन, क्योंकि एट इंटू एट ज़्यादा हो जाएगा, सिक्सटी फोर हो जाएगा, तो सेवन इंटू सेवन पे किए हम लोग, तो ये आपका आ गया one two double three, one two double three आया यहाँ पे। उसके बाद मैंने क्या किया, सेवन और सेवन को ऐड कर दिया तो फोर्टीन आया। उसके बाद मैंने देखा कि टू टू इस तरह करके वन फोर टू फिर इंटू टू करके देखा और लगातार मैंने देखा वन फोर एट तक, तो वन फोर एट तक इसके अप्रॉक्सीमेट वैल्यू आ रहा है। फिर वो मैंने अप्रॉक्सीमेट वैल्यू को यहाँ पर पुट कर दिया जो है one four eight into eight आया मेरा वन वन एट फोर। अब दोनों को मैंने इसको माइनस कर दिया तो हम लोग का जो लेफ्ट बचा यानी रिमाइंडर बचा वो आपका देखिए फोर्टी नाइन, यानी यदि हम लोग सिक्स वन डबल थ्री में फोर्टी नाइन यदि माइनस करेंगे तो हम लोग का परफेक्ट स्क्वायर आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर होगा आपका बी। इसके बाद है देखिए इसमें पूछा है कि फाइव हंड्रेड की एक अंकित मूल्य के एक साथ कैलकुलेटर, एक कैलकुलेटर आपका तीन सौ चौहत्तर रुपये में बेच दिया जाता है, तो छूट का परसेंटेज निकालना है। आपके यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए गए हैं। आपको करना यह है कि आपका पीपी यानी प्रिंटेड प्राइस यानी अंकित मूल्य माइनस आपका सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य, बाई में आपका करना है अंकित मूल्य। देखिए जो आपका अंकित मूल्य होता है वो हमेशा बेस में आता है और हम लोग को परसेंटेज निकालना है, इसलिए मल्टीप्लाई कर दिए हंड्रेड से। फिर हम लोग का पीपी यानी प्रिंटेड प्राइस यानी अंकित मूल्य हम लोग का फाइव हंड्रेड है, सेलिंग प्राइस हम लोग का तीन सौ चौहत्तर है और बाय में हम लोग प्रिंटेड प्राइस यानी आपका अंकित मूल्य पाँच सौ कर दिए इंटू हंड्रेड कर दिए। इसको कट किए, कट करने के बाद हम लोग का परसेंट आया, आया पच्चीस पॉइंट टू जीरो परसेंट। तो यह आपका बी राइट आंसर होगा। इसके बाद है आपका कि बोला है कि आपका बत्तीस सेंटीमीटर ऊंचाई वाले समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल दो सौ छप्पन स्क्वायर सेंटीमीटर समांतर चतुर्भुज का आपका आधार निकालना है। तो समानांतर चतुर्भुज जो होता है वह इस तरह का होता है, ये आपका हाइट होता है। तो हम लोग को निकालना है बेस। तो यहाँ पर हम लोग का हाइट दिया हुआ है आपका थर्टी टू सेंटीमीटर, आपका एरिया भी दिया हुआ है आपका दो सौ छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर। हम लोग को बेस निकालना है तो हम लोग को डायरेक्ट फार्मूला से यूज करके निकाल सकते हैं। आपका एरिया बराबर होता है बेस इंटू हाइट यानी आधार गुना ऊंचाई। और यहाँ पर हम लोग का एरिया दिया हुआ है दो सौ छप्पन और हम लोग का हाइट भी दिया हुआ है बत्तीस। तो हम लोग क्या करेंगे कि बी इक्वल टू निकाल लेंगे, पुट करने के बाद बी इक्वल टू निकालेंगे दो सौ छप्पन बाई बत्तीस, तो आपका बत्तीस कट जाएगा दो सौ छप्पन आठ से। तो इसका जो बेस यानी आधार का जो होगा वह होगा आठ सेंटीमीटर, जो कि आपका ऑप्शन सी है राइट आंसर। इसके बाद है देखिए दोस्तों ये दिया है आपका 98 का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर इंटू फाइव का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर। तो हम लोग इसको A minus B sorry A square minus B square के फार्मूला में दोनों को तोड़ सकते हैं। इसका फार्मूला होता है A plus B into A minus B. तो देखिए इसको तोड़ते हैं पहले, तो A plus B into A minus B एक हो गया। अब ये इसको तोड़ते हैं अलग से, तो A plus B into A minus B. अब देखिए 98 और 2 आपका ऐड किए 100 आया, 98 में 2 घटाए छः नाइन्टी सिक्स आ गया, फिर 5 में 4 जोड़े 9 आ गया और 5 में 4 माइनस किए आपका 1 आया। सबको मल्टीप्लाई किए आपका आया eight six four double zero, जो कि आपका राइट आंसर है आपका बी।
इसके बाद है दोस्तों कि आपका ये दिया गया है क्वेश्चन, आपका 60 पूरा रूट दिया गया है। देखिए गणितीय अभिव्यक्ति का मान पता लगाए। तो सबसे पहले मैंने क्या किया कि आपका इसको 576 का आपका रूट निकाला, तो 576 का रूट होता है आपका 24। अब क्या किया, इस 24 को 376 में जोड़ दिया, तो 376 में हम लोग जोड़ने के बाद आया 400। अब 400 का जो रूट होता है वह होता है आपका 20। फिर इस 20 को आपका 61 में जो ऐड कर दिया, और तो 61 प्लस 20 आ गया आपका 81। 81 का हम लोग रूट निकाल दिए, वो आया 9। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका बी होगा। इसके बाद देखिए कि है आपका एक आपका 10.5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का केंद्र एस पर है। एक हम लोग सर्किल ले लिए, देखिए यहाँ पर डायग्राम में दिखाया गया है, एक सर्किल लिए, इसका एस बिंदु आपका मिडिल में है, यहाँ पर एस है, और ये आपका रेडियस है 10.5, और जो इधर भी आपका रेडियस होगा 10.5, ठीक है। इसके बाद आपका बोल रहा है कि एक पी बिंदु कहीं पर खींचा जाता है, पी बिंदु यहाँ पर खींच लिए। अब बोल रहा है कि दो स्पर्श रेखा खींचा गया है बिंदु क्यू से और बिंदु आपका आर से, ये एक खींच दिए, ये एक खींच दिए। इसके बाद दोनों आपस में मिले हैं, आपका पी बिंदु पर मिला दिए। उसके बाद बोल रहा है दोनों का जो लंबाई है वह 14 सेंटीमीटर है, इसका भी 14 होगा, इसका भी 14 होगा लंबाई। इसके बाद बोल रहा है कि तो इसका आपका पी क्यू आर एस, यानी ये आपका पी है, यहाँ पर आपका क्यू है, यहाँ पर आर है और मिड पॉइंट यहाँ पर आपका एस है। तो इसका आपका क्षेत्रफल हम लोगों को निकालना है। तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों कि फार्मूला यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम लोग आपका मान लीजिए कि इसका हम लोग निकाल रहे हैं, इसका वैल्यू हम लोग निकाल दिए, तो इसका होता है आपका one by two into base into height. Base हम लोग का जो है वह है आपका 14 सेंटीमीटर, यहाँ पर लिख दिए हैं, इंटू हाइट हम लोग का है जो कि रेडियस है वह यहाँ पर आपका 10.5 मल्टीप्लाई कर दिए। अब 2 से ये आपका 14 कट गया, 7 आ गया, तो 7 इंटू टेन पॉइंट फाइव, तो हम लोग आ गया 73.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हम लोग का सिर्फ इसका वैल्यू निकाले। अब इसका वैल्यू निकालने के लिए सेम एरिया है तो हम लोग 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हम लोग इसको टोटल एरिया निकालने के लिए 2 से मल्टीप्लाई कर दिए, तो 2 से मल्टीप्लाई करने के हम लोग को मिलता है 147 सेंटीमीटर स्क्वायर आपका आंसर आया। तो हम लोग ऑप्शंस में देखते हैं, ऑप्शंस नंबर ए जो है वो आपका राइट आंसर है। इसके बाद बोल रहा है यदि एक प्राकृतिक संख्या 54 से गुना होता है उसके बाद 18 से विभाजित होता है तो हमें उस संख्या के वर्ग के मुकाबले 18 कम मिलता है, उस संख्या के क्यूब का मान क्या है। तो हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलते हैं।
तो मान लेते हैं कि वह संख्या आपका एक्स है। अब बोल रहा है कि चौवन से गुना करते हैं, चौवन से गुना कर दिए। बोल रहा है अठारह से विभाजित होता है, डिवाइड हो रहा है, डिवाइड कर दिए। अब बोल रहा है वही संख्या इक्वल कर दिए। आपका उधर बोल रहा है कि वो संख्या का स्क्वायर यानी वर्ग एक्स स्क्वायर अठारह से कम है, तो जैसा क्वेश्चन ने बोला हम लोग कर दिया। फिर अठारह से फिफ्टी फोर कट गया थ्री से, हम लोग का वैल्यू आया थ्री एक्स इक्वल टू इतना लिख दिए। अब इक्वल टू के इधर कर दिए तो सारा आप इधर का जीरो हो गया, इधर आपका वैल्यू आ गया। अब इसको हम लोग तोड़ दिए, ब्रेक कर दिए, x square minus six x plus three x minus अठारह। हम लोग इसको तोड़ते ऐसे हैं कि आपका जो बीच वाला जो है ये दोनों को यदि हम लोग प्लस या माइनस करें तो बीच का वैल्यू आना चाहिए, जो मिडिल वाला वैल्यू है, और इधर का वैल्यू आपको मल्टीप्लाई करने से आना चाहिए, जैसे six into three equal to eighteen, ठीक है। इसके बाद फिर इसको कॉमन ले लिए, एक्स कॉमन ले लिए यहाँ से, और यहाँ से थ्री कॉमन ले लिए, हम लोग ये वैल्यू आया। अब क्या किए, एक्स एक्स प्लस थ्री कर दिए, इंटू में एक्स माइनस सिक्स कर दिए। अब यहाँ पर वैल्यू आया एक्स बराबर आपका सिक्स आया और एक्स बराबर आपका माइनस थ्री आया, तो माइनस वाला वैल्यू को हम लोग यहाँ पर नहीं लेंगे। इसके बाद है आपका बोल रहा है कि क्वेश्चन में देखिए कि आपका जो वैल्यू निकला है उस संख्या यानी एक्स का, उसका क्यूब निकालना है। तो एक्स हम लोग का वैल्यू निकल गया पॉजिटिव में सिक्स, तो सिक्स का क्यूब निकाल दिए तो आपका टू हंड्रेड सिक्सटीन यानी दो सौ सोलह आया। तो इसका आंसर जो होगा वह राइट आंसर होगा आपका सी। इसके बाद है आपका देखिए बोल रहा है कि एक छीना गेंद फर्स्ट टर्म की निचली त्रिज्या जो आपका है वह है आपका कैपिटल आर, और ऊपरी सॉरी निचली त्रिज्या, हाँ, उसके बाद है आपका ऊपरी त्रिज्या जो आपका स्मॉल are, उसके बाद का अनुपात दो चार और तीन है, उसका योग जो है वो आपका सिक्सटी थ्री सेंटीमीटर है, तो इसका आपका वॉल्यूम निकालना है। तो देखिए यहाँ पर वैल्यू दिया हुआ है हमको टू अनु रेशियो में, तो हम लोग उसको एक्स टू एक्स आपका टू एक्स मान लेते हैं, एक फोर एक्स मान लेते हैं और एक आपका थ्री एक्स मान लेते हैं हाइट को। अब हम लोग क्या किए, सबको ऐड कर दिए, two x plus four x plus three x plus, हाँ सबको ऐड कर दिए, तो अब इक्वल टू आपका आ गया सिक्सटी थ्री। अब इसको ऐड किए तो nine x equal to sixty three आया, तो एक्स का वैल्यू हम लोग को काटने के बाद आया सेवन। अब क्या करेंगे, एक्स का वैल्यू यहाँ पर जो जो वैल्यू था वो सब में पुट कर देंगे, तो वैल्यू आया गया टू इंटू सेवन आया आपका फोर्टीन सेंटीमीटर, फोर इंटू सेवन यहाँ पर ट्वेंटी एट सेंटीमीटर और three into seven equal to आया ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। अब हम लोग जाते हैं छिन्ना गेंद फर्स्ट टर्म का जो वॉल्यूम होता है वह होता है आपका pi by three into H, in into में आता है आपका capital R square plus small r square, और फिर प्लस में आता है आपका capital R into small R, यानी बड़ी त्रिज्या इंटू छो-, छोटी त्रिज्या। आप कट कर दिए तीन से, यहाँ पर इक्कीस था हम लोग, एच का वैल्यू आया कट कर दिए, और फिर पाई का वैल्यू बाईस बाई सात कर दिए, सात से सात कट गया। अब आया सब इन तीनों का स्क्वायर कर दिए, ट्वेंटी एट का, फोर्टीन का, और आपका इसको मल्टीप्लाई कर दिए ट्वेंटी एट इंटू फोर्टीन का, हम लोग को ये तीन वैल्यू आया, तीनों को ऐड कर दिए आपका आया वन थ्री सेवन टू।
अब यहाँ बाहर जो 22 है उसके साथ इसको मल्टीप्लाई कर दिए। मल्टीप्लाई करने के बाद हम लोग आंसर आया 3018 सेंटीमीटर क्यूब। जो हम लोग यदि हम लोग देखते हैं तो इसका जो राइट आंसर मिलता है हम लोग का वो होता है आपका सी। इसके बाद देखिए ये आपका बोला है कि 119 क्वेश्चन में कि 11 22 33 डॉट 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 श्रृंखला के 18 पद तक का योग खोज के निकाले। आपके यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं। हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन को यहाँ 18 पदों तक बोला है, इसमें क्या करेंगे देखते हैं कि सारा का डिफरेंस आपका 11 11 है, तो 11 हम लोग यहाँ पर कॉमन ले लिए। अब 1 2 3 करके 18 तक है आपका बचा है हम लोग का। तो हम लोग फार्मूला जानते हैं कि एक से लेके जितना भी संख्या का निकालता है वो फार्मूला होता है n into n plus one by two. और आपका 11 पहले से कॉमन है तो 11 यहाँ मल्टीप्लाई कर दिए। अब क्या किए, n के वैल्यू हम लोग 18 पद योगों तक निकालना है तो n के वैल्यू यहाँ पर हम लोग पुट करेंगे 18, क्योंकि 18 तक हम लोग को निकालना है। अब 11 इंटू अठारह इंटू अठारह इंटू वन बाई टू, अब 2 से आपका 18 कट गया, आया 9। और फिर आपका देखिए मल्टीप्लाई कर रही है नाइन का, सॉरी इलेवन का, नाइन का और नाइनटीन का, तो हम लोग का वैल्यू आ गया आपका 1881, ये हम लोग का आया। हम लोग जब ऑप्शंस में देखते हैं तो हम लोग को ये ऑप्शन सी मिलता है, तो सी इसका जो होगा वो राइट आंसर होगा। दोस्तों तो वीडियो आपको कैसा लगा अब हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए, और यदि पसंद आए तो प्लीज़ लाइक बटन ज़रूर दबाएं। और मैं Jharkhand का पुरस्कार जो अभी दिया गया है अभी तक सबका मैं वीडियो बनाऊंगा कल तक, आप विश्वास रखें। और Jharkhand के खान खनिज का भी वीडियो परसों तक अपलोड हो जाने की संभावना है। हिंदी का और इंग्लिश का मैं आज रात तक मैं अपलोड करने का कोशिश करूंगा। हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।